नमस्कार दोस्तों, study news में आपका स्वागत है। G7 को G10 बनाने पर फैसला हो रहा है, जानेंगे इसके बारे में। आज अमेरिकन प्रेसिडेंट Donald Trump ने छियालीसवीं G7 summit postpone कर दी है। ये द न्यूयॉर्क टाइम का आर्टिकल है, इसमें लिखा है Trump's postpones G7 summit and calls for Russia. G7 group के बारे में बता दूं, G7 एक international inter governmental economic organisation है जिसमें आर्थिक रूप से मजबूत सात देश शामिल हैं। इसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK, US शामिल है। मैं आपको मैप में दिखा देता हूँ, ये जो हरे रंग में देश आप देख रहे हैं ये G7 ग्रुप्स में शामिल हैं। ये सात देश ग्लोबल नेट वेल्थ का अट्ठावन परसेंट, फिफ्टी एट परसेंट रिप्रेजेंट करते हैं और छियालीस percent G D P based value है। आप समझ सकते हैं कि G7 कितना पावरफुल ग्रुप है। आप जानते ही हैं कि इस समय अमेरिका और चाइना के रिश्ते सही नहीं चल रहे हैं, दोनों देशों में कोल्ड वार छिड़ी हुई है, ट्रेड वार हो रहा है। ऐसे में अमेरिका को भारत जैसे देश की मदद की ज़रूरत है, इसलिए America India, Australia, South Korea और रसिया को शामिल करना चाहता है। corona virus के वजह से भी अमेरिका चाइना से नाराज़ चल रहा है, क्योंकि इस pendemic से पूरे विश्व में अमेरिका को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है। आपको डाटा दिखा देता हूँ। अभी जब मैं ये वीडियो रिलीज़ कर रहा हूँ तब तक आप देख सकते हैं कि सिर्फ अमेरिका में एक लाख छः हज़ार मौतें हो चुकी हैं और सोलह लाख से ज़्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं। टॉप सेवन में भारत भी शामिल हो गया है, इसलिए अमेरिका G7 को एक्सपेंड करके G11 बनाना चाहता है। रूस को लेकर कन्फ्यूज़न है, रूस पर अभी यूके सहमत नहीं है। जी एट में रूस शामिल था, लेकिन क्रीमिया पर कब्जे को लेकर 2014 में रूस को हटा दिया गया था। G7 में शामिल होना भारत के लिए एक अच्छी खबर हो सकती है और इससे अमेरिका को भी चाइना से ट्रेड वार में मदद मिलेगी। तो ये था पूरा एनालिसिस इस टॉपिक का। धन्यवाद।